आम आदमी पार्टी के निताओं की आदत है कि वो काम कम करते हैं और बवाल जादा काटते हैं। आप के निता हमेशा ब्लेम गेम खेलते रहते हैं लेकिन वो इस बार मुश्किल में फस गए हैं। आम आदमी पार्टी को लेकर इस बार जो बात बाहर आई है उससे उनकी आफ़त बढ़ सकती है शिसमहल को लेकर सबसे बड़ी बात बाहर आ गई है अरविंद केजरवाल के सीम रहते शिसमहल में क्या हुआ था इसका खुलासा हो गया है दिली के लजी ने शिसमहल पर खुला पर अब चुनाओ से पहले आतीशी की चिंता बढ़ गई है। दर्शको दिली के भीतर बंगला विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। कि उन्हें बढ़ा घर और बड़ी गारी नहीं चाहिए वो बंगले के लिए बेचैन हुए जा रहे हैं। तो वहीं गारी की बात करें तो वो बड़ी बड़ी गारीयों में घूम रहे हैं। यानि कि राजनितिक चकाचौंद से ऐसे प्रभावित हुए कि आपके मंतरी और विधायक बंगला और घर दोनों लिए बैठे हैं और जनता उनका बदला स्वरूप देखकर परिशान है। लेकिन आपके निताओं को पता है कि जनता को गुमराह करने के लिए नाटक कैसे करना है। निगम यानि MCD की तरफ से मंजूरी नहीं मिली है। जबकि निर्मान से पहले ये जरूरी है। इसलिए अब तक इसका कमपलीशन सर्टिफिकेट जारी नहीं किया गया है। ये घर पूरी तरह से अवैद है। करने के लिए योधिस्तर पर काम करने में व्यस्त है। इलजी की ये टिपनिया आवास्तब में प्रतिकिरिया देने लाइक नहीं है। इलजी सचीवाले ने कहा था कि दिल्ली के पूर्व सीएम अरविंद के जिवाल द्वारा अपने पुर्वावर्ती आवास छे फ्लैग स्टाप रोड की चाभी और कबजा 9 अक्टूबर 2024 को लोक निर्मान विभाग को सौप दिया गया था। इसके बाद PWD द्वारा मान डंडो के अनुसार 10 अक्टूबर को सवी समानों की सुची तयार की गई और 11 अक्टूबर को इस आवास को उनकी उत्राधिकारी मुखे मंतरी आदिशी को आवंटित कर दिया गया था। अक्टार LG पर अभद्र टिपनी की बलकि पूरे देश के लोगों को भी इस विशय पर गुमराह करने का प्रियास किया। उन्होंने LG पर राजनितिक उद्देशों का आरोप लगाते हुए उन पर अभद्र टिपनी की। जबकि वो ये अच्छी तरह से जानते थे कि आवास को खाली करने या इसके आवंटन की परकिरिया से उनका कोई लिना देना नहीं है। LG सची वाले के अनुसार आदिशी ने दावा किया था कि वो सरकों पर काम करेंगी क्योंकि उन्हें घर आवंटित नहीं किया गया था। और पानी का पानी कर दिया है। विपक्ष के राजनीतिक एजेंट जयादा लगते हैं। जब विपक्ष की हार होती है तो वो मातम मनाने लग जाते हैं। यही हाल है राकेश टिकैत का। राकेश टिकैत हर हाल में बस ये चाहते हैं कि विपक्ष की सरकार बने और वो अपनी राजनीतिक रोटी सेखते रहे। लेकिन दोस्तो असली किसानों को राजनीतिक किसान राकेश टिकैत की असलियत समझ आ गई है। तबी तो वो किसानों के नाम पर जासा देने वाले लोगों के बीच नहीं फसते हैं। और अब किसानों ने राकेश टिकैत को साइड कर दिया है। जैसे ही कॉंग्रेस हरियाना में हारी राकेश टिकैत के सीने पर भी जलन के साप रेंगने लगे हैं। दरसल हरियाना में कॉंग्रेस की हार से बेचैन राकेश टिकेट ने कहा है कि ऐसा नहीं है कि किसान किसी दूसरे पार्टी के साथ नहीं गए हैं। कुछ किसान आंदोलन की वज़ा से सरकार से नाराज थे और कुछ किसान ऐसे भी हैं जो सरकार के साथ खरे रहें। देश में चुनाओ पार्टी धर्म और जाती के आधार पर होते हैं जो जिस पार्टी को चाता होगा वो उसके पक्ष में ही मतदान करेगा। जो किसान मजदूर पार्टी के साथ होता है वो उसी को चुनता है मगर संगठन की बात आती है तो वो उसी के साथ होते हैं। इसका मतलब ये नहीं हो जाता कि किसान संगठन की विचारधारा के मुताविक ही सब कुछ करे राकेश टिकेट ने कहा कि दिली में हुए आंदोलन के दोरान सभी पार्टी की विचारधारा वाले लोग इसमें जुरे थे मगर हरियाना विधान सभा चुनाओं के नतीजों का गनित समझ नहीं आया जनता ने इने वोट नहीं दिया लेकिन जीत इनकी हुई है जैसे यूपी में गन्ना समीती के चुनाओं में हो रहे है यहां पर सीधा खेल उनका ये है कि दूसरी पार्टी के लोगों का पर्ची कैंसिल कर दो और बगैर वोट के जीत जाओ उन्होंने हरियाना में भी कोई फॉर्मूला लगाया होगा उन्होंने कहा कि जहां जिस पार्टी की सरकार रहती है वहां एंटी गवर्मेंट महौल बनता है चतिसगर में पहले कॉंग्रिस की सरकार थी उसके खिलाफ आंदोलन चला तो वहां बीजेपी आ गई बीजेपी वाले मास्टर हो गए है वो चुनाओ आयोक के डंडे बुद्धी लगा कर अराम से जीत जाएंगे यही उनका फॉर्मूला है कि हमको एलेक्शन जीतना है सत्ता नहीं छोड़नी है वहीं EVM के सवाल पर राकेश टिकेट ने कहा कि मैं साफ तोर पर कहूंगा कि चुनाओ में गर्बर है और मैंने पहले भी ये बात कही है जैसे EVM अभी रख दिये गए हैं लेकिन बाद में किसी अन्य राज में चुना होंगे बूथ तक EVM के पहुचने से पहले इसे किसी पार्टी को नहीं दिखाये जाता है पहले से ही उसको इंजिनियर प्रग्राम करते हैं सब EVM का खेल है EVM बीजेपी की मौसी है राकेश टिकैट ने किसानों के आंदोलन का जिकर करते हुए कहा कि अभी बॉर्डर पर हमारा धरना चल रहा है जो लगबग 14 महीनों तक चलेगा वहीं बिनेश फोगाट की जीत पर बोलते हुए राकेश टिकैट ने कहा कि अच्छी बात है वो जीत गई लेकिन बीजेपी वालों तो अपने ही नेता को हरवा देते हैं केसब मौरे को पहले चुनाव में हरवाया और उसके बाद उन्हें फिर से डिप्टिस सीएम बना दिया ताकि वो ठीक रहें अब दर्श को ईवीम से जीती विनेश फोगाट की जीत को राकेश टिकैट अच्छी बात कह रहे हैं लेकिन उसी इवीम से जीते बीजेपी के विधाय को कुले कर उन्हें गरवरी दिख रही है दर्श को समझने की जरूरत है कि राकेश टिकैट इनी वजहों से किसान नेता के तौर पर अपनी प्रासंगिक ताक हो चुके है और वो अब सिर्फ विपक्षी एजेंट के तौर पर दिखते हैं अब विपक्ष इवीम का रोना रो रहा है तो राकेश टिकैट भी विपक्ष के एजेंडे को आगे बढ़ा रहे है आम आदमी पार्टी इन दिनों बैक्फूट पर है आपके नेता अक्सर कुछ ऐसा कर देते हैं जिससे वो लोगों के निशाने पर आ जाते हैं इस बार CM आतीशी की वज़ा से लोग पार्टी पर निशाना साथ रहे है दर्श को समझने की जरूरत है कि आतीशी को भी मजबूरन PM मोदी के दर पर आना ही पड़ा भले ही दिल से ना आई हो आतीशी लेकिन आतीशी को PM मोदी से कथित तोर पर सहयोग मांगने आना ही पड़ा दर्शको आतिशी और आप पियम मोदी को ना जाने क्या क्या अनाप्शनाब बोलते रहें लेकिन पियम मोदी ने कभी भी पलट कर आपको जवाब नहीं दिया दर्शको आपको कभी इस बात की लज्जा नहीं आई कि आप पियम मोदी को लगातार बदनाम कर रही है लेकिन CM बनने के बाद आतिशी को PM मोदी से मिलना ही पड़ा क्योंकि उन्हें भी पता है कि बिना PM मोदी के सहयोग से उनकी गारी आगे नहीं चल पाएगी BJP जिस तरह से आरोप लगा रही है कि दिल्ली का खजाना खाली हो गया है उससे सवाल उठ रहा है कि क्या चुनाओं से पहले खाली हुए दिल्ली के खजाने को भरने के लिए आतिशी PM मोदी के पास पहुँची लेकिन दर्श को जब आतिशी PM मोदी से मिली तो सोशल मीडिया यूजर्स आतिशी और आपको लेकर तंज कसने लगें दर्शल दिल्ली की मुखे मंतरी आतिशी मारलीना ने PM नरेंदर मोदी से मुलाकात की है इसके बाद सोशल मीडिया पर तरह तरह के सवाल उठ रहे हैं दिल्ली की मुखे मंतरी बनने के बाद ये उनकी PM मोदी से पहली मुलाकात थी ये बैठक ऐसे समय में हुई है जब दिली में सत्ता रूट आम आदनी पार्टी शीस महल के आवंटेन को लेकर LGV के सकसेना के साथ टकराओं की हालत में है BJP लगातार शीस महल पर आपको एक्सपोज कर रही है वहीं PM मोदी ने इस मुलाकात की फोटो एक्स पर शेयर की है इसे लेकर सोशल मीडिया यूजर्स ने तरह तरह के कमेंट किये जिसमें कुछ तो काफी मज़दार है वैभव नाम के एक यूजर ने इसे सत्य पर असत्य की जीत करार दिया है वहीं गुरुदास नाम के यूजर ने लिखा है कि उमीद है इस मुलाकात के बाद के जिरिवाल एक साल के लिए फिर जेल चले जाएंगे वहीं संजीव यादव ने लिखा है कि दो-दो बंगले चाहिए इनको क्योंकि ये आम आदमी है वहीं निशांत नाम के यूजर ने लिखा है कि आतिशी जी आपकी मुस्कान से लग रहा है कि कहीं के जिरिवाल जी के हाथ से दिल्ली तो नहीं जा रही है वहीं एक यूजर ने लिखा है कि असत्य और अन्याय का प्रतिक इसके अलावा भी कई और लोगों ने अपनी बात रखी है गौरतलब है कि आम आदनी पार्टी की दिली सरकार और दिली के LG विके सक्सेना के बीच आम तोर पर कई मुद्दों पर टकराओं के हालात बने रहते हैं आपका दावा है कि दिली के LG ने दिली की जंता से चुनी हुई सरकार को काम करने से हर हाल में रोकने के इंतजाम किये हैं जबकि दिली की सरकार लोगों की भलाई के लिए काम कर रही है वहीं दिल्ली के लगी का आरोप है कि राजजसरकार ने कई मामलों में नियम काइदे की परवाह किये बिना मनमाने तरीके से काम किया है वहीं पीम मुदी से मुलाकात के बाद आतिशी ने सोशल मीडिया साइट एक्स पर लिखा है कि माननीय प्रधान मंतरी जी से मुलाकात की मैं हमारी राजधानी के कल्यान और प्रगती के लिए केंद्र और दिली सरकार के बीच पूर्ण सहयोग की आशा करती हूँ दर्श को समझने की जरूरत है कि आपके जादतर नेता अक्सर पीम मुदी पर तीखा हमला करते रहते हैं लेकिन पीम मुदी बिना कुछ सोचे समझे बिना भेद भाव किये विपक्ष के नेताओं के साथ मिलते हैं और सरकार चलाने में सहयोग करते हैं क्योंकि पीम मुदी राष्ट सेवा के लिए सत्ता में आये हैं ना कि शेस महल के लिए वहीं आपके नेताओं पीम मुदी से राजनेतिक सोहार्द सीख सके तो उनके लिए ही बेहतर होगा आम आदमी पार्टी के लिए अब हर तरफ से बुरी खबर आ रही है आपने जो कांड किया है उसका हिसाब अब हो रहा है दर्श को दिली की सरकार को फिर से कोट से तगडी फटकार लगी है कोट ने कह दिया है कि भाईया आपको विधाई मामले की शुरुआत करने से पहले तथ्यों की अच्छे से जाच कर लेनी चाहिए दर्श को लगता है कि आतिशी सरकार ने कोट को भी दिली की मासूम जनता समझ लिया है जिससे आप राजनितिक फायदे के लिए गुमराह किया जा सके तो असत्य बोलने वाली महिला के पक्ष में दिली सरकार ने अपने सिफारिश दे डाली जैसा असत्य आप बोलती है वैसा ही असत्य बोलने वाले लोग भी आपको पसंद आ जाते हैं अतिशी ने भाशन भी दिया था कतितोर पर कि असत्य की जीत होगी तो चल दी अपने भाशन को भी समर्थन करने के लिए लेकिन कोट ने आपकी सरकार को जम कर रगर दिया दरसल दिली हाई कोट ने रेप के परियास मामले में ट्रायल कोट द्वारा बरी किये जाने के खिलाफ अपील दायर करने की इजाजत मांगने के लिए दिली सरकार को फटकार लगाई है कोट ने याजका को खारीच कर दिया और कहा कि दिली सरकार के कानून और विधाई मामलों के विभाग को मामले शुरू करने में अधिक सतर करहना चाहिए बार एन बेंच के रिपोर्ट के अनुसार दिली हाई कोट ने हाली में दिली सरकार को 2011 के बलातकार के परियास के एक मामले में बड़ी किये जाने को चुनावती देने के लिए फटकार लगाई शिकायत करता ने सुनवाई के दोरान सुईकार किया था कि उसने जूटा मामला दायर किया था जस्टिस अमित महाजन ने ट्राइल कोट द्वारा बड़ी किये जाने के फैसले के खिलाफ अपिल करने की इजाजत मागने वाली राज की आजका को खारिच कर दिया है साथ ही इसपश्ट कर दिया है कि अभियोजन पक्ष और दिली सरकार के कानून और विधाई मामलों के विभाग को मामले शुरू करने में अधिक सतर करहना चाहिए जस्टिस अमित महाजन ने जोड़ दे कर कहा कि ये जरूरी है कि नयाई प्रकिरिया की अखंडता को बनाए रखने और वैद शिकायतों वाले लोगों के लिए समय पर नयाय सुनिश्चित करने के लिए अभियोजन और कानूनी विभाग मामले शुरू करने से पहले उचित पर इश्रम करे इस मामले में एक युवा महिला दौरा अपने मकान मालिक के बेटे के खिलाफ आरोप लगाये गया था जिसमें उसने मार्च 2011 में अपनी इमारत की छट पर उसके साथ बलातकार करने का प्रियास करने का आरोप लगाया था पिरित ने दावा किया था कि जब वो छट से गद्दा ला रही थी तो आरोपी ने उसे पकर लिया और पास की जोपरी में ले जाकर रेप करने का प्रियास किया कतित तोर पर वो शोर मचाने में काम्याब रही जिससे वो भाग गया मुकदमे के दौरान अवियोजक पक्ष ने 15 गवाह पेश किये हलाकि ट्र ट्रायल कोट ने पुलिस को दिये गए उनके शुरुआती बयान और आपराधिक प्रक्रिया सहीता की धारा 164 के तहत दर्ज की गए उसकी गवाही के बीच विसंगतियों को भी उजागर किया उसके बार ट्रायल कोट ने आरोपी को बरी कर दिया आरोपी के बरी होने के बा आप सरकार को जटका लगा है बिरो डिपोर्ट ओमेच निउस और भी वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं